हेलो फ्रेंड्स मैं हूँ आर्थी स्वागत है आपका मेरी किचन में रादे रादे फ्रेंड्स आज मैं आपके लिए एक ऐसी रेस्पी लेकर आई हूँ कई बार क्या होता है कि हमारा मन नहीं होता है सबजी बनाने का ये मन करता है कि घर के सभी लोग अचार ये चटने के साथ खालें ये ऐसी ही रेस्पी है और आटे से बनके त्यार होगी और टेस्टी लगती है कहीं दिन तक आप इसे सफर में भी ले जा सकते हैं सफर के लिए बैस्ट है बच्चों को लैंच में दे सकते हैं कुछ भी बाहर से नहीं लाना है इसके लिए आपको घर की सवान से बनेगी और पोस्टिक और हैल्दी एकदम टेस्ट में भी बैस्ट इतनी अच्छी लगती है जो भी खाएगा सब भी तारिफ करेंगे चलिए फ्रेंट्स स्टार्ट करते हैं इसके लिए मैंने लिए दो प्याज दो ती लसंब की कलिया लिए लसंन हे आप सकते vapor कर सकते नहीं शोना किए टेस्ट बहुत अच्छा आता इससे दो बड़े साइज का कि अलुक अतकिया hoch किक het टमाटर आप इसकीब कर सकते हैं भी महंगा है बहुत घरों में होता है कि नहीं लाते हैं टमाटर मैं भी बहुत ही गम ला रही हूँ ठीक है आप हम इसे ग्राइंड कर लेंगे इसके लिए मैंने लिया है तीन कटोरी आटा आप अपनी फैमली के हिसाब से आटा लीजिए जि होड़ा सा इसमें हरा धनिया भी डालेंगे धनिया न आओ तो मैंने अजवाइन के पते डालेंगे क्योंकि मेरे पास धनिया नहीं था तो मैंने ज़एं के पते डाली है अब चाहिए इसकीब कर सकते हैं लेकिन टेस्ट अच्छा आता है और 1.5 चमच के करीब मैंने इसमें लिए कलोंजी यह बहुत अच्छी होती है हमारे शरीर के लिए भी बहुत पॉस्टिक होती है सफेद तिल लिया है दो चमच ना हो तो इसकीप कर सकते हैं थोड़ा सा अधी चमच के करीब मैंने साबु जीरा लिया है थोड़ी सी अजवाइन क्रेश्ट करके डाले अब देख कि अब लास्ट में नमक डालेंगे स्वाद अब इसे हाथों की मदद से जैसे आटा लगाते हैं आटे से थोड़ा सा टाइट लगाना है जैसे पुरियों का अटा लगाते हैं गूत लेंगे और अगर आपने फ्रेंड्स मेरे चैनल पर पहली बार आएं तो प्लीस मुझे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए, बैल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे की मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकिशन आपको मिलती रहे, मैं घर के समान से ही सब कुछ रैस्पी शेयर करती हूँ, सारी रैस्पी मैं घर के समान से ही बनाती हूँ, जो भी समान बनाती हूँ, और जो मेरे बच्चे के लिए बैस्ट होती है, वो रैस्पी अपनी यूटूब फैमली के साथ शेयर करती हूँ, देखे मैंने एक टाइट इसको हाउस वाइफ को क्या ची होता है एक टेस्टी सा खाना हो और जल्दी बनके तियार हो ज्यादा महनत भी न लगे महनत भी न लगे बच्चों हजबन और फैमिली के लिए वह एकदम पोस्टिक भी हो हैल्दी भी हो अब मैंने इस आटे की थोड़ी सी लोईयां मोटी काटे काटे कर लिए अब चलिए हम इसे हम लोई को बेल लेते हैं और हां इसे न ज्यादा पतला नहीं बेलना है इस रोटि को पूरी के पेल रहे हैं जादा पतला नहींद को स्काटने काटनेन सब्सक्राइब नहीं इतना ही मोटा मुच मूटा गिलास के निडिये हैं इसके यहां चाटनी हैं और सारी पूरीयां में में बेल में त्यार लिए ध्राइब हुती है जर्वज सभी थे ख्यार में बहुत टेस्टी इसथी लगती है अब हाई फे ते लिए करेंगे और एके करके पूरियों को डालेंगे एक बार में जितनी पूरियां आये इस अद्वी डालनी है एक्स्टान डालनी यह और पूरियों बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है जब तक ये तेल में उपर ना जाएं फूल कर अब गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे अगर आपने हाई छोड़े रखा तो फिर ये पूरियां एक से जल जाएंगी एक एक करके इन्हें पलटते रहेंगे पलटे की मदद से उलटते पलटते इन्हें बिल्कुल गोल्डन ब्राउन तक पकाएंगे तेल में फ्राई करेंगे पूरियों को और एक करके इस तरह अगर तेल में जगा आए तो फिर आप इसमें और पूरी डाल सकते हैं क्योंकि ये सारी उपर आ जाती है और नीचे का तेल जो होता है वो ख पूरी बनके तेयार हुई है और बिल्कुल आप चटनी अचार के साथ खा सकते हैं दही के साथ खा सकते हैं चाय के साथ खा सकते हैं मैंने अब एक एक करके हम इसी तरह से सारी पूरियां तियार कर लेंगे और निकाल लेंगे देखे फ्रेंस बनके बिल्कुल पूरियां ए आपके पास तो धनिया डालिए यह तो मयने इस प्ते जाद र शबी के घर मिल जाता हह प्लांट इसकी चटनी बहुत अच्छी हो प्लांट अब म काला नमक डाल सकते हैं ब्लैक सॉल्ट अच्छे से मिक्स कर लोगी से चाहे तो इसे ऐसी खाए नहीं तो इसमें जीरे का तड़का लगा लगा ले मैं तड़का लगाऊंगी इसके अंदर बहुत टेस्टी लगती है और सबसे बड़ी बात है जिन्हें ग्यास की प्रॉब्लम मुझे रेस्पी पसंद आती है बच्चों को पसंद आती है वो ही शेयर करती हूं मिलते हैं नेक्स वीडियो में बाबाई फ्रेंड